हेलो फ्रेंटेंटस वेलकम टो गलोबल ऑन लाइन इनिवरसिटी चैनल प्लीज लाइक अड़ सब्सक्राइब धी चैनल तो फ्रेंटस आज का हमारा टॉपीक है F-Block तो F-Block में जनरली 2 series होती है, एक Lenthenoid series होती है और एक Actinoid series होती है, जो Lenthenoid series होती है, उसमें Atomic number होता है, 58 से 71 होता है और उसमें 4F series होती है, ठीक है, ठीक है तो अज हम study करते हैं 4F series या Lenthenoid की, तो उससे पहले समझने के लिए पहले एक बात समझ लेते हैं, कि इनको Lenthenide औ इनको क्या प्रॉनांस करेंगे लैंधिनोयट और एक्टिनॉयट क्यों होता है ne से झार करा यह का और इनल्यान ऑलेक्षिंव से हो जा जाती है तो यह लास्ट मेंаний लग गयाता है ठीज हो फिर बात आती है ऐग़ लेक्टुनिक इसके लिए मैं आपको एक ट्रिक्स बताऊंगा कि कैसे इनका इलेक्ट्रोनिक कॉन्फिग्रेशन आपको फिल करना है बहुत इजी हो जाएगा और उससे पहले फ्रेंट्स हम लेंथियोड सीरीज के एलिमेंट्स को समझते हैं और मैं उसकी ट्रिक बताऊंगा उसके एलिमें इनको याद करने का तरीका बता रहा हूं याद करने के ट्रिक्स हमाजी लो फ्रेंट्स को तो क्या हो गया है एले क्या हो गया ला लिग दिया मलब अहले को मैंने ला लिग दिया और सी को के लिग दिया प्यार को प्यार लिख दिया अनड हो गया कि ला के प्यार ना दिया पम्मी सम्मी यू गुद गुद आई तब दिया होकर इंजीनियर तुम्हारा यप लू ठीक हो गया फ्रेंट्स ये एफ ब्लॉक सीरीज याद करने का तरीका हो गया अब दूसरी बात आती है इसका इसका इलेक्टोनीक कईफिएषन करने से पहले इसका इलेक्टोनीक कईफिएषन इस टाइप से होता है कि पहले 6s में बडता彈ई आप फिर 5d में और last मीं जाकर 4f में भरा जाएगा electrons, ठीक है, electrons के feeling होगी ऐसी, तो पहले क्या करते हैं, 4F, 5D, 6S लिख लेते हैं, सब के सब, ठीक होगे friends, तो अब उसमें क्या करते हैं, अब पहले 6S में electrons दे दो, 2-2, सब में दे दो, 2-2 electron, ठीक होगे friends, अब जो 5D और 4F की कहानी स्टार्ट होती है, अब ज lengthenoid series की property शो करता है, इसलिए इसको lengthenoid series में रखा गया है, ठीक है friends, अब दूसरी, अब दूसरी बात देखते हैं friends, अब जो cerium में electron आएगा ना वो 5D, अब वो 4F में आएगा, अब पहली बात की lengthenum और आपका gadolinium, ये आपको ध्यान रखना है, lengthenum, gadolinium और lu, lutetium, gadolinium और lengthenum में एक एक electron भरा जाएगा, 5D में, ठीक हो गया friends, अब क्या है, अब जब अगला electron आ रहा है, तो D में ना भरके, एक 4F में हो जाएगा, और इसका एक और electron आ जाएगा, ठीक हो गया friends, ये इसका इधर चले आएगा, तो 4F 2 हो गया, ठीक है, cerium के लिए, अब prometheum में फिर अगला electron आएगा, फिर वो 4F में भरा जाएगा, ठीक हो गया friends, जो neodymium का एगा है, नियो डाइमियम का भी अगला electron 4F में, ये 4F 4 हो गया, ठीक हो गया friends, अब जो prometheum का, हाँ, prometheum का जो होगा, फिर वो अगला electron 4F में आएगा, ठीक है, तो 4F 5 हो जागा, अब जो semarium का 8th electron वो 7 में आके 5D में चले जाता है, ये होता है, ठीक हो गया, तो 5D में हो गया, अब देखो अगला electron आना है, 4F 8 हो जाएगा, अगला electron अगर इसमें आएगा, तो ये इधर प्लस हो के 4F 9 हो जाएगा, फिर ऐसी 4F 10, 4F 11, 4F 13, फिर 4F 14, फिर जो lutitium में जो अगला electron इसकी electron के feeling ऐसे होती है, बस आपको क्या ध्यान रखना है, 6S को पहले जूगा तो भढ़ दो, जेतने S में 2 electron आता है, पहले उसको भढ़ दो, फिर आपको ये ध्यान रखो कि lengthenum में 5D में 1 electron आएगा, gadolinium में 1 आएगा, D में और lutitium में 1 आएगा, बाकी में electron देदो, जैसे आप देते हो, ठीक होगे friends, तो ये होगी electronic configuration, अब इनकी जो general oxidation state होती है, वो सभी की plus 3 होती है, बट vary करती रहती है, जैसे इसकी prometheum की plus 2, plus 4, but in general plus 3 oxidation state common होती है, सभी lengthenoid series elements, ठीक होगे friends, अब friends, क्या होता है, exactly में, क्या होता है, 4F, ये 4F और 5D का ना gap बहुत कम होता है, तो actual में इनकी electronic configuration, मतलब change vary करती रहती है, और सबसे यादर vary करती है, तीन elements की, sodium, promethium और neodymium की बहुत vary करती है, बट in general, ये configuration सही है, आपका अगर question लगाओगे, अगर आप question, अगर आपका paper में आया, तो इससे question लग जाएगा, ठीक होगे friends, अब ये आगे, हमने ये सीख लिय configuration कैसे होती है, lengthenoid series में, ठीक है, ये सीख लिया, हमने lengthenoid series याद करने को तरीका सीख लिया, अब next आता है, अब मैं आपको एक चीजी और बता जेता हूँ, कि हमारी जो noble gas configuration होती है, हमारी कुछ type C होते है, noble gas configuration होते है, noble gas elements होते है, उसमें जो orbitals होते है, वो सारे field होते है, ठी ठीक हो गया, अब जो हमारा transition elements आता है, उसमें एक से ज़्यादा orbitals unfilled होते हैं, ठीक, अब जो inner transition elements आता है, उसमें क्या होता है, inner transition elements में, एक से ज़्यादा inner orbitals unfilled होते है, तो इनको इसका दूसरा नाम क्या हो गया? inner transition elements inner transition elements भी बोलते हैं lengthenoid series को ठीक अब दूसरी बात की अब जो इसमें है in elements में promethium promethium ही केवल radioactive होता है बाकी rest are stable होता है इन सारी series में ठीक यह हो गया हमारा अब दूसरा इसमें topic आता है lengthenoid contraction आपने भी काफी पढ़ा हुए अब यह क्या चीज़ आप यह देखते हैं फ्रेंट्स क्या होता है उन्ट्रेक्शन वर्ड्स है नॉट टिक्रीज तो अगर हम मैंने इसका एक ग्राफ लोट किया यह लेंट्ट्रेक्शन अब देखें फ्रेंट्स क्या होता है इधर य-axis बे अटोमिक साइज है और आप अगर अगर इन जनरल की बात करें से इक प्रेंड की बात करते हैं बोरोन से अगर मैं अक्शीजन की तरफ गया तो चीर्ट्स कि देखेंगा तो इतनी से इतना यह जाने बहुत डिक्रीज रहेगा तो क्या एगा बहुत शर्प तो बहुत कि स्लाइट हो रहा है इसका मतलब कॉंट्रेक्ट हो रहा है तो इसका एक शार्प ग्राफ ना अगे मलब शार्प स्लोप ना पे ख़ल का सा डिक्रीज आएगा तो इस चीज को गहते हैं इतना ज्याद़ डिक्रीज नीवा बट हुआ ठीक होगे फ्रेंट्स अब इसमें दो अब दो धो एलिमेंट है यूरोपियम और ये ट्रीवियम अब ये ट्रीवियम और यूरोपियम इसमें एक्सेप्शन है कि इनका इनका थोड़ा सा एक्टॉमिक जो साइज होता है वो ज् होता है इसके लिए कि और सालों की जो जो ऑक्सिडेशन स्टेट हैवरेंट्स उनकी है प्लस 3 यानि वो जब भी मेटलिक बोंडिंग करेंगे तो प्लस 3 अक्सिडेशन है बलब प्लस 3 एलेक्ट्रॉंस देंगे तो इसमें क्या होता है यूरोपियम और ये ट्रीवियम में यह plus two oxidation state से metallic bonding करते हैं, आप देखिए कैसे, अगर European की बात करता हूँ, तो European यह है friends, तो इसका क्या होगा, electronic configuration 4 है, आपका 4 F7 और यह 6 S2, ठीक हो क्या friends, तो अगर मैं इसके 2 electrons जब यह दे देगा, तो यह क्या हो जाएगा, मतलब आपका half field हो जाएगा F7, तो friends, यह half field हो जाता है, इसलिए plus two में bonding करता है, तो इसलिए ज़्यादा electrons ना देकर, थोड़ा सा atomic size increase हो जाता है, ऐसा ही कि यह same case, यह trivium होता है, यह trivium के आग में क्या होता है friends, 4F14 हो जाएगा, ठीक हो क्या, 5D0 और 6S2, अब इसमें क्या होता है, जब यह metallic bonding में participate करता है, तो यह plus two electron डोनेट करने सी, यह fully field हो जाता है, इस वह से इनका atomic size थोड़ा सा increase हो जाता है, इन केस ओफ यूरोपियम एंड लिक्षिवियम में, electron क्या होता है, atomic size थोड़ा सा increase हो जाता है, due to plus two donation of electrons, चेक है, तो यह आपका lengthenoid contraction हो गया, अब question पुटा होता है कि lengthenoid contraction हो गया, इसका reason गया है, अब reason समझने के लिए, मैं आपको बताता हूँ, reason क्या है, क्या होता है, ज अब F-orbitals में 8 lobes होते हैं, तो क्या होता है, per electron density बहुत कम हो जाती है, मनलब per electron density बहुत कम हो जाती है, इसको ही diffusion कहते है, आपने भी काफी सुना होगा कि diffusion, F-orbit diffuse होते है, तो उसमें क्या होता है, उनकी जो per lobe electron density में क्या हो जाता है, ठीक होगा, अब per lobe electron density कम होने से क्या ह मैं इसफेक्त बहुत कम हो जाएगा अई तो इल्यक्ट्रोंस में रिप अध्राव कम और दूसरी बात बड़ते हैं तो इलेक्ट्रोंस अपसमें बढ़ते हैं तो जब lengthinum से lutetium में electrons भार रहे हैं तो इसी बीच protons भी बढ़ रहे होंगे तो जब protons भढ़ा तो nuclear attraction होगा तो nuclear attraction होने से जो आपका size होगा वो shrink हो जाता है मतलब एक little bit contract हो जाता है इसी को ही lengthenoid contraction कहते हैं friends तो इसका reason यही हो गया कि F block आपका ज्यादा diffuse होता है पर लोग electron density बहुत कम होती है electron electron repulsion बहुत कम होता है बट साथ ही साथ जब protons बढ़ते हैं तो उनका क्या हो जाता है nuclear attraction हो जाता है तो nuclear attraction से size shrink हो जाता है और lengthenoid contraction इस वह से होता है ठीक हो के friends तो इस वीडियो में मैंने आपको electronic configuration बता दिया है lengthenoid series की आपको मैंने तरीका trick बता दी और lengthenoid contraction बता दिया तो ठीक है friends तो thank you for watching all this video okay friends